Hello guys, welcome to Sonia online classes. मेरे पास आज क्वेश्चन पेपर है हाफ ईयरली एग्ज़ाम का, DAV PUBLIC SCHOOL का। सब्जेक्ट है Moral Science एंड क्लास है फाइव। क्वेश्चन नंबर वन, दिए गए वाक्यों के लिए सही विकल्प चुने। का हीरा और लाखा किसके बच्चे थे? शेरनी, बिल्ली या बकरी? नेक्स्ट है खा नंबर, शेरनी अपने बच्चों को क्या करना सिखाती थी? शिकार, तैरना, नाचना। नेक्स्ट गा नंबर, शेरनी घूमते घूमते कहाँ गिरी? गड्ढे, नदी या कुआँ में? नेक्स्ट है घा नंबर, शेरनी ने काजी हाथी और अन्य जानवरों से गड्ढे में क्या डालने के लिए कहा? पत्ता, फूल या मिट्टी? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, कहानी कहाँ गए वे बच्चे में प्रकृति किस बदलाव की बात कर रहे हैं? ऑप्शन है मनुष्य मेहनती हो गया है, या मनुष्य को पेड़ पौधों फूल पसंद आ रहे हैं, या मनुष्य का जीवन जीने का तरीका बदल गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य में आए बदलाव का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन है मनुष्य को अब फूलों के रंग पसंद नहीं रहे, या पीपल या बरगद के पेड़ के नीचे बैठना अच्छा नहीं लगता, या टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में तेजी से विकास हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य में आए बदलाव से क्या हानि हुई? ऑप्शन है पेड़ पौधे अकेले रह गए हैं, या फूलों के रंग गायब हो गए हैं, या मनुष्य का स्वास्थ्य अच्छा हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आजकल बच्चे क्या करने में व्यस्त हो गए हैं? ऑप्शन है सेल्फी लेने में, या फूलों को तोड़ने में, या पीपल की छांव में बैठने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें अपनी सोच कैसी रखनी चाहिए? ऑप्शन है सकारात्मक, नकारात्मक या फिर इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हम दूसरों की सहायता करेंगे तो जरूरत पड़ने पर लोग भी हमारी क्या करेंगे? हानि, निंदा या सहायता। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है fill in the blanks. Option है स्वामी, नाथ, आधार, रखवारे, दुर्गुणास हारे, सुखदायक, करुणा, जग विसारे तुमको। ये सारे ऑप्शन है जो आपको यहाँ पे फिल करना है। तो क्वेश्चन नंबर का, पीतु मातु सहायक डैश सखा तुम ही एक डैश तुम्हारे हो। नेक्स्ट, जिनके कछु और डैश नहीं तिनके तुम ही डैश हो। नेक्स्ट है सब भांति सदा डैश हो, दुख डैश हो। नेक्स्ट है प्रतिपाल करो सिगरे डैश को, अतिशय डैश उर धारे हो। नेक्स्ट, भूली हैं हम ही डैश तुम तो हमरी सुधि नाही डैश हो। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर का, घर के अंदर खेले जाने वाले किन्हीं दो खेलों के नाम लिखना है। नेक्स्ट है, घर से बाहर जाकर खेले जाने वाले किन्हीं दो खेलों के नाम लिखना है। नेक्स्ट है, लाला लाजपत राय के द्वारा लिखी गई किन्हीं दो पुस्तकों के नाम लिखना है। नेक्स्ट है, जो व्यक्ति शांति पाठ का अर्थ अच्छी तरह से समझता है उसका आचरण कैसा होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षिप्त उत्तर देना है आपको। क्वेश्चन नंबर का, अनन्या की माँ ने क्यों कहा कि अनन्या शांति पाठ जानती तो है परंतु उसका अर्थ नहीं समझती। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर खा, किन्हीं तीन ऐसे प्रयासों के बारे में लिखिए जिनके द्वारा आप प्रकृति के संतुलन को बनाए रखने में अपना योगदान दे सकते हैं। नेक्स्ट है, सृजन जिनसे मिला वे चाचा जी थे या भगवान? अगर वे उसके चाचा जी थे तो उसके पिताजी ने यह क्यों कहा कि तो तुम आज भगवान से मिल ही लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, जब हम एक लड़के को शिक्षित करते हैं तो वह अकेला शिक्षित होता है, पर एक शिक्षित लड़की पूरे परिवार को शिक्षित करती है। आप इस कथन से क्या समझते हैं? या फिर दूसरा क्वेश्चन है, आपके विचार में शिक्षित होना क्यों ज़रूरी है? तो गाइज फुल मार्क्स फिफ्टी था, timing two and half hours था, सब्जेक्ट हो गया Moral Science, क्लास हो गया फाइव, हाफ ईयरली एग्जाम का ये क्वेश्चन पेपर है DAV PUBLIC SCHOOL का। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जय हिंद।